दो मिनट। जय भीम साथियों, जय भीम, जय भारत, नीला सलाम, जय संविधान, भीम सेना जिंदाबाद। मैंने पहले ही कहा कि मैं अकेला बीमार नहीं, पूरा समाज बीमार हो रखा है। वो क्यों हो रखा है? क्योंकि आवाज़ मान और सम्मान के साथ, स्वाभिमान के साथ समझौता करके आवाज़ ना उठाना गुलामीगिरी का प्रतीक है। सेक्टर सैंतीस थाने के बाहर गुड़गांव हरियाणा, सेक्टर सैंतीस थाना गुड़गांव हरियाणा, मैं धरने पर हूं और 27 मई की रात से भूख हड़ताल पर हूं, कुछ नहीं खाया है। दवाइयां मेरी चल रही है, उसके बावजूद भी कुछ नहीं खाया है। अपनी जान कुर्बान कर दी है, अपनी जान न्योछावर कर दी है, अपनी जान दाव पर लगा दी है। क्यों? कि हमें न्याय मिले। क्यों? बहुजन समाज को जो ये जातिवादी लोग गालियां दे रहे हैं, ये गालियां देनी बंद होनी चाहिए। अगर बहन मायावती जी के खिलाफ अगर इतने अपमानजनक शब्दों में, अश्लील शब्दों में अगर बोला गया है, तो आप खुद समझ सकते हैं कि आखिर पूरे देश में क्या पराकाष्ठा होगी। और फिर हरियाणा सरकार, गुड़गांव की पुलिस अगर मुकदमा दर्ज नहीं करती है तो ऐसी कंडीशन में आम आदमी की क्या सुनवाई होती होगी? ये एक बड़ा सवाल है। हम सारे साथी यहाँ प्रशासन किसी भी हद तक जा सकता है, मैं आपको क्लियर बता देता हूं। पुलिस प्रशासन किसी भी हद तक जा सकता है, कोई भरोसा नहीं है। हमारे लिए हम न्याय की आवाज उठाएं तो हमें डंडे दिखाएं, हम न्याय की आवाज उठाएं तो हमारे ऊपर मुकदमे हों, हम न्याय की आवाज उठाएं तो हमारी गिरफ्तारी हो। लेकिन जब क्रिमिनल व्यक्ति जब क्राइम करते हैं, बहुजन समाज को गालियां देते हैं या बहन मायावती को अश्लील गाली देते हैं या फिर हमारे महापुरुषों की प्रतिमाएं तोड़ते हैं या हमारे महापुरुषों को गालियां देते हैं, तो ऐसी कंडीशन के अंदर उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती। हम आवाज उठा दे तो हमारे ऊपर कार्रवाई हो जाए। सरकार हमारे साथ अन्याय कर रही है। अब इस अन्याय के खिलाफ आप आवाज उठाओगे कि नहीं उठाओगे, ये सोचना आपको है। <coughs> मैं सिर्फ ये नहीं कहता कि एक विशेष बहुजन समाज पार्टी के लोगों को आवाज उठानी है या विशेष भीम सेना के लोगों को आवाज उठानी है। बहुजन समाज के प्रत्येक व्यक्ति को आवाज उठानी है जो अपने आप को कहते हैं पिचासी परसेंट। हर एक उस व्यक्ति को आवाज उठानी है। गुड़गांव सेक्टर सैंतीस थाना हरियाणा, मुकदमा दर्ज चाहिए आज की तारीख में, आज के आज ही मुकदमा दर्ज चाहिए कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है और देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। जय भीम, जय भीम, जय भीम, जय भीम। शेयर कर दो भाई वीडियो को।
शेयर करो भाई, जल्दी जल्दी शेयर करो।